हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे एक बहुत ही अलग तरीके का methi ka paratha जिसमें लगेगी सबसे कम मेहनत और आएगा चार गुना ज़्यादा स्वाद। तो सबसे पहले हमें मेथी चाहिए। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से हमने मेथी तोड़ ली है अपने गार्डन से और हमें यहाँ पर मेथी को कट नहीं करना, यानी कि चाकू से नहीं काटना, बस इस तरीके से इसकी डंडियाँ हटा देनी है। हमें बस इसके इस तरीके से पत्ते पत्ते ही चाहिए, यानी कि जिस तरीके से मेथी लाते हैं वैसे। आप चाहो तो काट सकते हो, लेकिन काटने का झंझट क्यों करना, इससे बहुत ही अच्छा इसका टेक्सचर आएगा। तो बस इस तरीके से हम पत्ते पत्ते अलग कर लेंगे और अपने बच्चों को आप दे सकते हो टिफ़िन में, ये बहुत पसंद करेंगे और बड़े तो पसंद करेंगे ही। तो जल्दबाजी में जब भी आपको पराठा बनाना हो तो बिना झंझट के बनाना हो तो इस तरीके से आप बनाना। तो नॉर्मल आपने आटा गूँथ लेना है, जैसा भी आटा होता है ना हमारा रोटी पराठे का, बिल्कुल वैसे ही। बस इसकी थोड़ी सी बड़ी लोई लेनी है क्योंकि पराठे थोड़े मोटे होते हैं तभी वो बढ़िया लगते हैं और सेकने में वो करारे रहते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पहले बड़ी सी इसकी मोटी मोटी सी रोटी बेल लेनी है। तो रोटी थोड़ी सी बड़ी ही होनी चाहिए जो पहले हम बेलेंगे, फिर इसके बीच में कुछ भी आप रखो, घी रखो या तेल रखो या बटर रखो। इसमें हम थोड़ी सी एक पिंच के जितनी हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे नमक और थोड़ी सी डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे अजवाइन। आप चाहो तो लाल मिर्च का पाउडर भी इसमें डाल सकते हो या बच्चे नहीं खाते हैं तो उसे स्किप भी कर सकते हो, और अजवाइन ज़रूर डालना है इसमें। अब इन सब चीज़ों को मिक्स करेंगे और पूरे पराठे में इसे लपेट देंगे। तो बस फटाफट से इस तरीके से हमें इसमें लगा देना है। जो हमने पत्ते काट के रखे हैं उन्हें हम इसके ऊपर डायरेक्टली फैला देंगे और आप देखेंगे कि हमारा पराठा इतना माइंड ब्लोइंग बनने वाला है कि आप ज़रूर बना करके देखना। अदरवाइज़ हम जब पराठे बनाते हैं ना तो बहुत झंझट हो जाता है मेथी पराठा बनाने में कि पहले मेथी को काटो, फिर उसका आटा गूँथो, फिर वो आटा बहुत चिपकता है, फिर उसके पराठे फटते भी बहुत हैं। तो इतना सारा झंझट करने की कोई ज़रूरत नहीं, सिंपल सा आटा लगाओ और ना ना मेथी को काटना है ना कुछ करना है, इस तरीके से बस फैला देना है। साबुत पत्तों को बेलन से हल्का हमें दबा देना है और इस तरीके से चाकू से एक कट लगाए ले, लगा लेंगे हम सेंटर की से शुरू करते हुए। और बस अब जैसे आपको वीडियो में मैं दिखा रही हूँ वैसे ही आपको बस इसे रोल करते जाना है और रोल करते हुए आपको क्या करना है, कोन जैसा बन जाएगा और इस तरीके से इसे प्रेस कर देना है। अच्छा, इसमें आप जितनी मर्जी मेथी भर लो, मेथी बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलने वाली है, यानी कि ऐसे अलग-अलग नहीं फैलेगी। और इस बात की तो टेंशन भूल ही जाइए कि कड़वाहट, आप एक पराठा ट्राई करके देखो, आपको कड़वाहट का तो दूर दूर तक अंदाज़ा नहीं होगा। उल्टे आपके घर में मेथी कितनी अच्छी खुशबू फैल जाएगी घर में कि हर किसी को जो है इसके खाने का मन करेगा जब वो इसे बनता हुआ अगर देख लिए तो। तो इसका बनाने का जो प्रोसेस है बहुत सेटिस्फाइंग है। तो बस इस तरीके से हल्का मोटा मोटा हम बेल करके तैयार करेंगे। हमने इसे इस तरीके से क्यों बेला है, क्यों रोल किया है, उसका मैं आपको रिजल्ट आगे दिखाऊंगी। आपका दिल खुश हो जाएगा मेरी तरह ही। आप ट्राई ज़रूर करो, इसे एक पराठे के साथ ट्राई कर लो, आटा बचा हुआ रखा हो रात का रोटियों का, उससे ट्राई कर लो।
मीडियम गरम तवे पर हम इसे डाल देंगे और इसे इस तरीके से हम पलटते हुए जब हल्के हल्के स्पॉट आ जाएँगे, हम इसमें घी तेल लगा देंगे। बच्चों के लिए दे रहे हैं तो सर जो है रिफाइंड ऑयल ना दें, घी या सरसों का तेल ही लगाएँ आप। और जो है आप इसमें इसमें थोड़ा ज़्यादा घी तेल का इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा पराठा सिक करके तैयार होता है और बहुत अच्छा इसका टेक्सचर आता है। अब पराठे को मीडियम फ्लेम में ही थोड़ी देर हमें पकाना है, जिससे जो मेथी है ना वो अच्छे से कुक हो जाए। तो इसमें देख रहे हो आपको कहीं भी मेथी नहीं दिख रही है और ये जो एक दो पत्ता है, ये पत्ता जो है बाहर से ही चिपक गया था वो ही है। और अब इसे हम इस तरीके से पलटते हुए हल्का हल्का जहाँ भी हमें सूखा लगेगा घी तेल हम लगाते जाएँगे, हल्के हाथों से इसे दबाते ज़रूर जाना है। अब आप टेक्सचर देखते जाओ, ये इतना खस्ता पराठा बनेगा, इतना मज़ेदार पराठा है कि सच में इसकी मैं जितनी तारीफ़ करूँ दोस्तों उतना कम है। ऐसा मेथी का पराठा आज तक आपने नहीं खाया होगा। तो देखिए अब जब पराठा सिक जाए तो इस तरीके से इसे किसी भी कपड़े में या नैपकिन में आप ले लीजिए और इसे गर्मा गर्म ही हाथों में लेके कुछ इस तरीके से सेंटर की तरफ दबा दीजिए। इससे क्या होगा, इसमें जितनी भी लेयर्स बनी है ना, क्योंकि ये है मेथी का lachcha paratha, वो सारी लेयर्स खुल जाएँगी। एक बार आप चेक करो, इसकी फ्लेकीनेस को चेक करो, इसका क्रिस्पीनेस चेक करो। गर्मा गर्म जो है इसे खाओ चाय के साथ, चटनी के साथ और किसी भी अपनी मनपसंद अचार वगैरह के साथ।